नमस्कार दोस्तों, मैं chef poonam, मेरे चैनल GHAR KI RASOI में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Ramzan Special दूध और तरबूज का शरबत, जो कि आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा और इसको जब आप पीते हैं तो बहुत लंबे समय तक आपको भूख नहीं लगेगी। और ये एक प्रकार का एनर्जी drink है और इसे इफ्तारी drink में ज़रूर शामिल करें। और आजकल गर्मियाँ बहुत हैं तो इसको जब आप पिएंगे तो आपको ठंडक भी बहुत मिलेगी। इसको एक बार ज़रूर बना के पीजिए, क्योंकि इसको जब आप बना के पिएंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा। तो चलिए इसे फटाफट बनाना सीख लेते हैं।
जो मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नए नए videos के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।
सबसे पहले हमें लेना है टू टीस्पून सब्ज़ा के बीज, इसे तुक मलंगा भी कहते हैं और इसके भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट होते हैं, तो इसे इस drink में ज़रूर शामिल करें। हाफ कप इसमें हमने नॉर्मल टेम्परेचर का पानी ऐड कर दिया है और इसे हम दस मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। और इसके बाद हमने तीन कप मिल्क लिया है, इसे हम गर्म कर रहे हैं। एक उबाल आने तक हमें इसे गर्म करना है और एक उबाल आ चुका है। अब इसमें हम शुगर ऐड करेंगे। हाफ कप हम शुगर ऐड कर रहे हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आपका तरबूज मीठा है तो शुगर थोड़ी कम ही यूज़ कीजिए, इस बात का आप ध्यान रखिए। और ये देखिए हमारा शुगर अच्छी तरीके से घुल चुका है। अब इसे हम ठंडा कर रहे हैं और इसके बाद हम इसे थर्टी मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। और ये हमने तरबूज लिया है, इसे हम कट कर लेंगे और इसके छोटे-छोटे पीसेस कट करेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये देखिए हमने तरबूज के छोटे-छोटे पीसेस कट कर लिए हैं और दूध है बहुत ही अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है, इसे हमने छान लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे तरबूज और ये तरबूज जो है वन कप है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सब्ज़ा के बीज और ये बहुत ही अच्छी तरीके से भीग चुके हैं। इसे इसमें ऐड करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इसमें अब हमें ऐड करना है ड्राई फ्रूट्स। हमने ये चॉप कर लिया है टू टेबल स्पून ड्राई फ्रूट्स, जिसमें हमने काजू बादाम लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हैं वो ऐड कर सकते हैं। और जब आपको सर्व करना हो तब आप इसमें आइस ऐड कीजिए। और इसके बाद हमें टू टीस्पून रूह अफ़ज़ा ऐड करना है। इससे इसका टेस्ट तो बढ़ेगा ही, साथ ही साथ इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा। इसे हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। और ये देखिए हम दूध और तरबूज का शरबत बनके तैयार हो चुका है। और इसे अब हम ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। तो गर्मियों में इसे ज़रूर बनाएं और इफ्तार में तो इसे ज़रूर ही ट्राई करना चाहिए आपको। और इसे हम सर्व कर लेंगे सबसे पहले।
और इसके ऊपर से हम छोटे छोटे पीसेस चॉप किए हुए तरबूज के लगा देंगे। इससे देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही अमेजिंग लग रहा है ये देखने में। और साइड में एक तरबूज की स्लाइस हम लगा देंगे, जिससे कि ये देखने में बहुत ही अच्छा लगे और लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का। तो इस रमज़ान में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए इफ्तारी drink में। और ये recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।